नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ सुमित झा। फटा पोस्टर निकली सियासत, ये तेरा पोस्टर ये मेरा पोस्टर। दिल्ली की सियासत कुछ इसी तर्ज पर इन दिनों चल रही है। जुबानी जंग से इतर Poster War चल रहा है। दिल्ली की दीवारों पर पोस्टर चस्पाकर एक दूसरे पर वार किया जा रहा है और पोस्टर का जिन्न अभी बोतल में जाने का नाम नहीं ले रहा। मोदी सरकार पर किए गए हमले के जवाब में bjp का Poster War जारी है। देखिए Bharat Express की यह खास रिपोर्ट।
हुजूर, अभिव्यक्ति की आजादी का मजा लीजिए, जो खुद न कह पाइए वो पोस्टर से कह दीजिए, क्योंकि बात निकलेगी तो पोस्टर तलक जाएगी। दिल्ली के पोस्टरों का दंगल थमने का नाम ही नहीं ले रहा। दिल्ली bjp मुख्यालय में लगा ताजा तरीन पोस्टर इसी का सबूत है। लिखा है, भ्रष्टाचार पर अंतिम प्रहार, तीसरी बार मोदी सरकार।
मोदी जी की सरकार तीसरी बार होगी या ये अंतिम बार अब रहेगी, ये तो अलग प्रश्न है, लेकिन भ्रष्टाचार हटाने की बात आती है तो अडानी लिंक महाघोटाला जो हुआ, मोदी जी को इस पर बात करनी चाहिए। बीस हजार करोड़ रुपए डिफेंस सेक्टर में, इसरो में, डीआरडीओ के में कहां से आते हैं और सेल कंपनियों को आते हैं और वो मालिक कौन है, वो बड़ा भ्रष्टाचारी कौन है, इस पर चर्चा होती तो अच्छा लगता। ये पोस्टरबाजी करके सिर्फ अपने जो गुनाह है उसको छुपाने की एक साजिश है और पूरा देश देख रहा है।
इससे पहले था arvind kejriwal हटाओ दिल्ली बचाओ।
दरअसल मोदी हटाओ के पोस्टर को लेकर के भाजपा का ये मानना था कि आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं की करतूत है। इसको लेकर के arvind kejriwal ने jantar mantar में एक पब्लिक मीटिंग भी की और कहा ये तो अंग्रेजों ने भी नहीं किया था कि पोस्टर लगाने पर मुकदमा लिखा हो और गिरफ्तारियां की हों।
फसाद की जड़ थी ये पोस्टर, जिसके जरिए PM Modi पर सीधा हमला किया गया था।
पता नहीं प्रधानमंत्री जी इतने डरे हुए क्यों हैं। एक छोटे से चार लोग अगर पोस्टर चिपका देते हैं मोदी हटाओ देश बचाओ, क्या फर्क पड़ गया।
bjp ने इस पर पलटवार किया।
आप एक देशभगत, कट्टर ईमानदार आदमी के खिलाफ पोस्टर लगा रहे थे और बिना नाम लिखे, क्योंकि आपको पता था देश और दिल्ली की जनता को सच पता है।
पोस्टर विवाद, जानिए क्या है कहानी।
दिल्ली में सार्वजनिक जगहों पर अवैध पोस्टर लगाने पर पुलिस ने 100 से ज्यादा एफआईआर दर्ज की है। 36 एफआईआर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पोस्टर से संबंधित हैं। छह लोगों की गिरफ्तारियां हुई। छह लोगों में दो प्रिंटिंग प्रेस के मालिक, मारुति वैन का ड्राइवर और पोस्टर लगाने वाले तीन लोग शामिल हैं। सभी छह लोगों को थाने से ही जमानत पर छोड़ दिया गया। आम आदमी पार्टी के ऑफिस के बाहर एक वैन से दस हजार पोस्टर्स भी जब्त किए गए थे। तो इंतजार कीजिए अगले पोस्टर का।
तय बात है, आने वाले समय में Poster War, बैनर वार और ज्यादा बढ़ने वाला है। कैमरा पर्सन केपी चमोला के साथ आदित्य द्विवेदी, Bharat Express, दिल्ली।
और हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं अनुज आत्रे, कांग्रेस के प्रवक्ता हैं। साथ ही हमारे दो सहयोगी भी जुड़े हुए हैं, कपिल गौर हैं आम आदमी पार्टी ऑफिस से और रमेश सिंह हैं bjp ऑफिस से। सबसे पहले और रमेश, मैं आपके पास आना चाहूंगा, अनुज आत्रे के पास मैं जाऊं उससे पहले, bjp अब नए सिरे से पलटवार कर रही है पोस्टर के जरिए। इस वॉर में अब bjp का अगला कदम क्या हुआ है और क्या ये आगे आने वाले दिनों में ऐसे ही चलता रहेगा? ये तेरा पोस्टर, पोस्टर ये मेरा पोस्टर, ऐसे ही चलता रहेगा?
देखिए, bjp लगातार कहती रही है कि इस तरह से Poster War से उसका कोई लेना देना नहीं है। उसका जो मेन मकसद है वो पार्टी को जीत दिलाना है और उसके लिए वो लगातार इस तरह के पोस्टर पहले भी चिपकाती रही है।
हम्म।
ऐसा ये पहली बार नहीं हो रहा है। और उनका कहना है कि इसमें झूठ कुछ नहीं है, क्योंकि लगातार भ्रष्टाचार पे जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है वो चोट कर रही है। उनका जो अब जो पोस्टर लगा है वो लगा है भ्रष्टाचार पे अंतिम प्रहार और अब तीसरी बार मोदी सरकार। तो जो आने वाले 2024 के जो लोकसभा के चुनाव हैं उसकी तैयारियां एक तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने शुरू कर दी है। तमाम राज्यों में देखिए कि विधानसभा के चुनाव हैं, जो मुख्य राज्य हैं राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, इन सब राज्यों से जो जीत के आएगा वही कहीं ना कहीं केंद्र की सत्ता पाएगा। तो एक तरीके से जो 2024 का जो सेमीफाइनल है वो विधानसभा चुनाव से शुरू माना जाता है। तो अब देखना ये होगा कि जिस तरह से राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी ने अपना अध्यक्ष बदला है, सीपी जोशी को बनाया है और एक तरीके से जो जातीय समीकरण है उसको साधने की कोशिश की है। जो सीपी जोशी से मेरी बात हुई तो उनका कहना था कि मैं कार्यकर्ता।
एजेंडा एजेंडा रमेश एक तरह से साफ है, करप्शन, करप्शन के इर्द गिर्द ये सारा Poster War चल रहा है। कपिल गौर भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं आम आदमी पार्टी ऑफिस के बाहर से। कपिल, आम आदमी पार्टी के ऑफिस में के इस Poster War को लेकर क्या चर्चा हो रही है? और सवाल यह है कि जब पूरा एजेंडा करप्शन के इर्द गिर्द है तो करप्शन कभी आम आदमी पार्टी का कोर एजेंडा हुआ करता था, अब उस एजेंडे को लेकर आम आदमी पार्टी भी लड़ाई लड़, लड़ सकती है।
सुमित, देखिए, बिल्कुल जिस प्रकार से जो पोस्टर वो शुरू हुआ है पिछले दो से तीन दिनों के अंदर, उसमें कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी और जो bjp है दोनों आमने सामने है। क्योंकि सबसे पहले जो है आम आदमी पार्टी की तरफ से ये बात चली थी कि जो पोस्टर लगाए गए थे PM Modi के खिलाफ में, उसको लेकर के जो लोगों पर सौ एफ आई आर भी हुई थी, जिसके अंदर से ये कहा गया था, जो छः लोगों को जिनको पकड़ा गया था, हिरासत में लिया गया था, उसमें से ये कहा गया था कि आम आदमी पार्टी के कार्यालय से एक वैन निकली थी जिसमें कई हजार जो है पोस्टर उसमें तादाद में थे जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ थे, जिन्हें अलग अलग जगह पूरी दिल्ली के अंदर चिपकाया जाना था। जो पुलिस के तरफ से जो सूत्रों के हवाले से जो खबर मिली है उसमें ये बताया गया था कि पचास हजार से भी ज़्यादा जो है वह उस वैन के अंदर पोस्टर शामिल थे, क्योंकि भ्रष्टाचार मुद्दा जो है भ्रष्टाचार से रिलेटेड था और इस कहीं ना आम आदमी पार्टी जो है आने वाले चुनावों में भी भ्रष्टाचार के मुद्दे को उठाने वाली है और वहीं पर bjp भी आम आदमी के ऊपर पूरी तरीके से हमलावर है।
आम आदमी पार्टी ऑफिस के बाहर क्या इस तरह के पोस्टर नजर आए आपको, और ये पोस्टर कहां कहां चिपकाए गए हैं?
और सत्येंद्र जैन और सुबह देखिए, कई कई जगह जो है पोस्टर चिपकाए गए थे, आम आदमी पार्टी के कार्यालय के बाहर भी पोस्टर चिपकाए गए थे, लेकिन उन्हें हटा दिया गया है। और bjp के प्रवक्ताओं का भी यही कहना है कि आम आदमी पार्टी ने बिना नाम के पोस्टर लगाए थे, जो एक सबसे देखने वाली चीज़ है कि जब आ, मोदी के खिलाफ, प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ जो पोस्टर लगा था उसमें किसी का नाम नहीं था, लेकिन जब arvind kejriwal और आम आदमी पार्टी के खिलाफ जो पोस्टर दिल्ली के अंदर लगे थे तो सबसे पहले उसमें मनजिंदर सिंह सिरसा का नाम था और आज जो पोस्टर लगे हैं उसमें भाजपा नेता आशीष सूद का नाम था।
हम्म ठीक है,
तो bjp प्रवक्ता इस बात को खुल।
ठीक है कपिल, कपिल आप रहिए हमारे साथ। अनुज आत्रेय जुड़ गए हैं कांग्रेस के प्रवक्ता। Aam Aadmi party versus BJP poster war, Congress क्या कर रही है? कांग्रेस दर्शक दीर्घा में बैठी है। अनुज आत्रेय जी,
जी, मुझे आपका सवाल सुनाई नहीं दिया, जरा एक बार।
आम आदमी पार्टी वर्सेस bjp के बीच Poster War चल रहा है दोनों के बीच। कांग्रेस कर क्या रही है? कांग्रेस क्या दर्शक दीर्घा में बैठी है?
मुझे लगता है हो सकता है आपका नज़रिया देखने का अपना अपना हो सकता है, लेकिन इस समय अगर सबसे ज़्यादा देश में मुखर कोई है और सबसे ज़्यादा कोई मौजूदा की जो ये राजशाही, जो तानाशाही जो सरकार चल रही है, उसका अगर कोई विरोध कर रही है और जनता की जो आवाज़ मुद्दे जो उठा रही है वो कांग्रेस पार्टी ही उठा रही है। उसका खामियाजा भी अगर कहीं किसी ने भुगता है तो कांग्रेस पार्टी के अपने शीर्ष नेता के रूप में राहुल गांधी जी की जिस तरह से इन्होंने बार बार एक एक बहुत ही एक, एक गिरा हुआ काम किया है, उनकी सदस्यता तक रद्द कर दी है। हम लोग किसी भी खामियाजे को भुगतने से घबराते नहीं है कांग्रेस पार्टी।
हम्म
और वो लोग पूछते हैं कि कांग्रेस कर क्या रही है। अरे देखिए साहब, आज की डेट में सबसे ज़्यादा सड़क से लेके संसद तक कौन है जो इस सरकार के खिलाफ मुखर है?
नहीं नहीं, इस पोस्टर वॉर, इस Poster War में दो नारे, मोदी हटाओ देश बचाओ, केजरीवाल हटाओ दिल्ली बचाओ, इन दोनों नारों में कांग्रेस का समर्थन किस नारे को है?
कौन है जो सरकार?
देखिए, हमारे लिए तो दोनों ही नारे ठीक है, हम तो दोनों ही नारों का समर्थन करते हैं और ये तो दोनों ही नारे कांग्रेस कहती है कि बिल्कुल देश के लिए जो है भाजपा की सरकार हटानी है और दिल्ली से ये आम आदमी पार्टी की सरकार हटानी है। दोनों ने ही जो इनका जनता के सामने तो एक नुरा कुश्ती करते हैं, अंदर से एक हैं। दोनों ने मिलकर के जिस तरह से दोनों की नीति एक ही है, दोनों की पॉलिसीज बिल्कुल मिलती जुलती हैं, दोनों का काम ही जनता के सामने एक विक्टिम प्ले कार्ड प्ले करो और काम ना करो, काम ना करने के बाद।
लेकिन करप्शन करप्शन पर करप्शन पर आम आदमी पार्टी के स्टैंड के साथ हैं आप। आम आदमी पार्टी कहती है कि साहब जांच एजेंसियों का गलत इस्तेमाल हो रहा है, सिसोदिया जेल गए तो।
देखिए, करप्शन का पर्याय इस समय जो अगर देश में सबसे बड़ी पार्टी तो भारतीय जनता पार्टी के साथ है तो आम आदमी पार्टी।
हम्म।
दिल्ली में इससे बड़ा करप्ट सरकार आज तक किसी ने देश में भी नहीं देखी, दिल्ली को छोड़कर। ये वो सरकार है जो इंडिया अगेंस्ट करप्शन के मूवमेंट से निकल करके आए थे, ये वो पार्टी है और उस करप्शन के नाम को लेकर के इन्होंने जो है एक मुहिम चलाया था, अन्ना हजारे को आगे करके उनको मुखौटा बना करके एक मुहिम चलाया।
तो क्या मनीष सिसोदिया के साथ गलत किया जा रहा है, आप ये मानते हैं?
उसके बाद
कांग्रेस ये मानती है?
देखिए देखिए, कांग्रेस कैसे कहेगी गलत मानती है, ये तो कांग्रेस की शिकायत पर ही उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है, शायद आपको जानकारी नहीं होगा। ये जो उनके खिलाफ जो कार्रवाई हो रही है ये दिल्ली प्रदेश कांग्रेस कमेटी की शिकायत के आधार पर उनके,
नहीं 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 तो या तो आप उस वही मैं मैंने इसलिए सवाल किया, मैंने इसलिए सवाल किया कि करप्शन को लेकर फिर नजरिया अलग अलग क्यों है? अब भाई मनीष सिसोदिया के खिलाफ कार्रवाई हुई, उसे आम आदमी पार्टी गलत कह रही कह रही जांच एजेंसियों का गलत इस्तेमाल हो रहा है, तो फिर गलत इस्तेमाल तो नहीं हो रहा है?
देखिए ऐसा नहीं है, जहां गलत इस्तेमाल हो रहा है निश्चित तौर पे उसको गलत कहा जाएगा और हम लोग वो नहीं है, कांग्रेस पार्टी एक सिरे से बिल्कुल नहीं हो रहा है।
नहीं, यहां गलत इस्तेमाल हो रहा है क्या नहीं हो रहा है?
यहां तो ये मैं आपको बोल रहा हूं, ये तो इसमें भी गलत इस्तेमाल ये हुआ है कि ये जो कार्रवाई एक साल पहले हो जानी चाहिए थी, ये जो पिछले साल सितंबर में हो जानी चाहिए थी कार्रवाई, ये बहुत लेट हुई है कार्रवाई।
चलिए ठीक है,
ये तो कांग्रेस की शिकायत थी, कांग्रेस ने इस जो शराब जो, जो मुद्दा जो था, शराब पॉलिसी जो बनाई थी, उसकी शिकायत सबसे पहले कांग्रेस पार्टी में हुई।
ठीक है, एक बीजे, ठीक है, ठीक है, अनुज अनुज जी, अनुज जी, यही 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 पॉइंट तो है कि आप जांच एजेंसियों का इस्तेमाल गलत दिल्ली में नहीं हो रहा है, आप कह रहे हैं किसी और जगह पर होता है।
ये कांग्रेस की शिकायत पर ही एफआईआर दर्ज हुई है और उसके खिलाफ जो
आम आदमी पार्टी कहती है कि दिल्ली में जांच एजेंसियों का गलत इस्तेमाल हो रहा है। साहब यही तो दिक्कत है कि आप लोग आपस में तय कर लीजिए या फिर अलग अलग स्टैंड रखिए। रमेश सिंह हमारे साथ जुड़े हुए हमारे सहयोगी। रमेश, आपके पास कोई bjp के नेता है, जरूर bjp नेता का पक्ष भी हम जानना चाहेंगे।
जी बिल्कुल बिल्कुल कौशल जी हैं। कौशल जी, जो Poster War चल रहा है, जगह जगह पोस्टर लगे हैं कि भ्रष्टाचार पर अंतिम प्रहार, तीसरी बार मोदी सरकार, और लगातार जंग चल रही है, पोस्टर जंग चल रही है।
ये देखिए, जिस प्रकार से देश या जिस प्रकार से कार्य करने चाहिए उस प्रकार के कार्य हो रहे हैं, लेकिन जो ये विरोधी तत्व हैं ये हमेशा अड़चने डालना केंद्र सरकार के कार्यों में या उनकी नीतियों को एक इन्होंने तकिया कलाम सा बना लिया है, पोस्टर और इस प्रकार से जगह जगह अभद्र भाषा का प्रयोग करना।
पर लगातार आप देखिए कि लगातार जो है वो आरोप लगा रहे हैं कि पोस्टर कोई बात नहीं है तो लोकतंत्र में पोस्टर पर जिस तरह से एफआईआर हुए 100 से ज्यादा, जिस तरह से गिरफ्तारियां हुई, फिर उनको छोड़ दिया गया, पर मुकदमे उसको लेकर एक बड़ा मुद्दा बनता जा रहा है।
देखिए, कोई भी कानून का उल्लंघन करेगा, कोई भी संविधान संवैधानिकता का इस प्रकार से मजाक उड़ाएगा, उनके खिलाफ तो एक्शन होगा।
पर सवाल यही उठता है कि ये वार कब थमेगा, कब जाके इसका अंतिम क्या होगा, अंतिम निष्कर्ष क्या होगा?
जो भी संविधान और कानून का उल्लंघन करेगा उस पर एक्शन होगा। यही इसका इस, इस प्रकार के कार्य को रोकने का एकमात्र
तो bjp नेता अगर पोस्टर लगाते हैं तो क्या वो भी गलत है रमेश जी?
वही बात है कि अगर क्या जो पोस्टर bjp ने चिपकाए हैं कि भ्रष्टाचार पर अंतिम प्रहार, अब तीसरी बार मोदी सरकार, वो भी तो एक तरीके से मुद्दा ही है।
उन उस प्रकार के पोस्टर जो भी लगाए जा रहे हैं वो एक जनता की आवाज है, जनता की आवाज को पोस्टर के माध्यम से लोगों के बीच में रखा जा रहा है।
पर वही जनता की आवाज तो आम आदमी पार्टी भी कर रही थी कि मोदी हटाओ देश बचाओ।
उनकी जो भावना है और उनके जो तरीका है वो इस प्रकार का प्रहार हमेशा जो केंद्र विरोधी, देश विरोधी इस प्रकार की नीतियां उनकी हमेशा रही हैं, इसलिए उसको कभी भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
बिल्कुल, तो देखा आपने कि bjp के जो प्रवक्ता हैं उनका किस तरह से कहना था Poster War को लेकर।
ठीक है रमेश, रमेश र, बिल्कुल ए, एक सवाल एक सवाल जरूर उनके पास रखिएगा, मैं अनुज जी के पास जाता हूं उसके बाद आ, उनको बनाए रखिएगा। अनुज जी, आम आदमी पार्टी पोस्टर लगाए तो गिरफ्तारी, bjp पोस्टर लगाए तो कुछ नहीं। इस Poster War में क्या अलग अलग नजरिए से कानून काम कर रहा है?
देखिए, पहली बात तो ये कि ना तो आम आदमी पार्टी ने क्लेम किया है कि हमने पोस्टर लगाए हैं, ना ही ये भारतीय जनता पार्टी ने क्लेम किया है ये पोस्टर लगाए हैं, ना जाने किसने पोस्टर लगाए हैं, लेकिन जिसने भी लगाए हैं इनमें नारे तो ठीक लिखे हुए हैं।
हाँ, नहीं, उनके नेता का नाम रहता है पोस्टर के नीचे। हम्म,
हाँ, तो किसी किसी नेता का नाम नहीं है। जो आ, आ, दिल्ली में जो पोस्टर लगे हुए थे कि जिस प्रकार से लिखा था मोदी हटाओ देश बचाओ, ये तो किसी किसी का इसमें कोई नाम नहीं है, ना प्रिंटर का नाम है, ना किसी लगाने वाले का नाम है, ना जाने ये कौन सी एक गुमनाम आवाज़ निकल करके आई है, लेकिन ये आवाज़ तो जन जन की आवाज़ है, हर सब लोग इसको चाहते हैं और इसमें कोई दो राय नहीं है। और उसी से घबराहट में आकर के जो 118 एफ I R, एक भी एक एफ I R से काम नहीं चला, तसल्ली नहीं हुई, डराने का माहौल जो देश में चल रहा है, ये वही उसका जीता जागता नमूना है। उसी प्रकार से जो ये केजरीवाल हटाओ दिल्ली बचाओ, ये भी नारा बिल्कुल ठीक है। ये तो दिल्ली के लोग इस बात से त्रस्त हैं, दिल्ली की जनता ने देख लिखा है कि किस तरह से इनके ये आठ साल के शासन में को जो कुशासन कहा जाएगा, दिल्ली सुनियोजित तरीके से तबाह की है, जो एक वर्ल्ड क्लास सिटी के रूप में पंद्रह सालों में कांग्रेस ने।
मतलब दोनों नारे ठीक है, लेकिन कांग्रेस का इससे लेना देना नहीं है, है ना?
ये देखिए, पोस्टर किसने लगाए उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है, लेकिन हम कहते हैं कि ये नारे जिसने भी लगाए हैं, ये नारे वर्तमान की स्थिति को देखते हुए बहुत अवश्यंभावी हैं।
तो कांग्रेस इस नारे को ईजाद कर सकती थी, कांग्रेस इस नारे को लेकर आगे बढ़ सकती थी दिल्ली और देश में दोनों जगह।
नहीं, कांग्रेस तो ये नारा देती है, कांग्रेस पार्टी में तो नारे देती है, कांग्रेस की सभाओं में, कांग्रेस की रैलियों में आप तो देखिए तो नारे आते हैं, चुनाव में नारे रहे हैं, आगे भी नारे रहेंगे, जब तक ये नहीं हटेंगे तो नारा
कांग्रेस ने कॉपीराइट नहीं करवाया क्या कि किसी ने और नारा चिपका दिया और कार्रवाई उस पर हो गई? आम आदमी पार्टी नाम कमा रहा है कि भाई हमने ये नारा दिया, jantar mantar पर arvind kejriwal बैठते हैं इस नारे के साथ अब।
नहीं, कोई कोई भी कमाए, कोई बात नहीं, कोई कोई कमाए। देखिए, हम कहते हैं सच की लड़ाई में कांग्रेस पार्टी का नारा कोई भी लेकर के आगे बढ़ेगा उनका स्वागत है, बढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ,
जो सच सच्चा नारा कोई भी लगाए, जो कांग्रेस ने दिया उसमें हम कोई कॉपीराइट नहीं रखना चाहते।
लेकिन अब bjp का नारा तो सुन लीजिए फिर, तो bjp का नारा तो सुन लीजिए, भ्रष्टाचार पर अंतिम प्रहार, तीसरी बार मोदी सरकार।
आप लगाइए, बिल्कुल लगाना चाहिए।
तो अंतिम प्रहार समझ रहे हैं इसका मतलब?
देखिए, इनके प्रहार पता नहीं कितने अंतिम होंगे और अंत अंतिम प्रहार करते करते जो अंत की बात करते हैं, अंत में खुद अंत हो जाते हैं। अंत आते आते और बहुत ही बुरा अंत होता है उनका। तो अंत भला तो सब भला होता है, लेकिन अंत बुरा तो सब बुरा होता है, क्योंकि सब बुरा हो रहा है इसलिए अंत भी बुरा होगा।
जांच एजेंसियों के गलत इस्तेमाल के आरोप लगते हैं अगर करप्शन की बात करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कहा एक सम्मेलन में और खुलकर कहा कि ईडी सीबीआई को अपना काम करते रहना चाहिए, बजाय ये देखने कि कौन उन पर हमला करता है। ईडी सीबीआई को bjp का आप बताते हैं एजेंट आप लोग, लेकिन इस यही सवाल मैंने अब जब आपसे पूछा कि मनीष सिसोदिया के खिलाफ क्या वही ईडी सीबीआई गलत थी, आपने कहा नहीं सही। ये नजरिया, इस नजरिए में फर्क क्यों है? वो जांच एजेंसी दिल्ली में सही हो जाती है, किसी और जगह गलत हो जाती है।
देखिए, वहां भी गलती, हम तो कहते हैं वहां भी गलती की है सीबीआई ने। नहीं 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 नहीं, मैं आपकी जवाब का जवाब देता हूं, वहां भी गलत है। ये जब सितंबर में एफआईआर हो गई थी और जाकर के फरवरी में गिरफ्तारी हुई है, छह महीने का जो समय दिया गया है, वहां भी सीबीआई ने बहुत बड़ी गलती की है।
हाँ,
ये तो जब कांग्रेस की शिकायत पर एफआईआर हो गई, सारे सबूतों के साथ एफआईआर हो गई, आखिर क्यों इनको छह महीने का समय दिया गया?
हाँ,
आखिर कौन सी साठगांठ की एक गुंजाइश पैदा की जा रही थी जो बाद में नहीं हुई, तो उसलिए मजबूरी में की। तो हम कहते हैं वहां भी कहीं ना कहीं चूक हुई है, ये पहले हो जानी चाहिए थी कार्रवाई।
चूक हुई है, लेकिन जांच एजेंसी अपना काम सही कर रही है ना,
देखिए, जहां सही कर रही है वहां सही कहा जाएगा। हम कब कहते हैं कि सौ के सौ परसेंट को सही है, सौ के सौ परसेंट गलत है।
जहां सही कहा जाए। नहीं नहीं, ये यही तो फर्क है साहब।
अगर कहीं कुछ नाजायज कुछ नाजायज काम किया जाएगा, कुछ गलत काम किया जाएगा तो गलत तो गलत कहा जाएगा।
ईडी सीबीआई ऐसा नहीं कि दिल्ली ब्रांच उसका अलग है, वो तो सेंट्रल एजेंसी है।
जब ठीक काम करेंगे तो उसको ठीक कहा जाएगा।
अनुज आत्रे जी सेंट्रल एजेंसी है, दिल्ली ब्रांच सही काम करेगा और पटना में गलत काम करेगा, लखनऊ में गलत काम करेगा, ऐसा तो नहीं होता है ना। सेंट्रल एजेंसी है ना, देश भर में जहां भी काम होगा सही काम होगा या तो गलत काम होगा।
देखिए, ऐसा हो ही रहा है, ऐसा ऐसा हो भी रहा है दुर्भाग्य से। यही तो यही तो कहना है कि अपनी सुविधा अनुसार जो भाजपा चाह रही है वैसा हो रहा है, वो नहीं होना चाहिए, वो नहीं होना चाहिए, निष्पक्ष तरीके से काम करना चाहिए।
नहीं, ये आपके यही तो मैं कह रहा हूं कि आपके नजरिए में या तो सही हो या गलत हो, आप अलग अलग जगह पर सिचुएशन के हिसाब से गलत या सही ठहरा रहे हैं। मैं उस पर आता हूं, मैं उस पर भी आता हूं, मैं उस पर भी आता हूं।
कांग्रेस की सरकारों ने कांग्रेस की सरकारों ने इन एजेंसीज का गठन निष्पक्ष रूप से किया था, कभी इनके काम में इंटरफेयर नहीं किया था, किसी दबाव की राजनीति के तहत काम नहीं किया था, लेकिन अब सारे काम दबाव की नीति के तहत हो रहे हैं।
हाँ। मैं मैं कपिल गौर के पास जाऊं उससे पहले आपने कांग्रेस की सरकारों का जिक्र किया, कांग्रेस की सरकारों का जिक्र किया। अनुज आत्रेय जी एक सेकंड, बहुत बढ़िया, आपने कांग्रेस की सरकार का जिक्र किया। यूपीए के दौर में ही सुप्रीम कोर्ट ने कहा था तोता, याद होगा? किसे कहा था तोता और किसका तोता?
नहीं, बिल्कुल कहा था, बिल्कुल कहा था।
टिप्पणी की थी तो आप ही की सरकार थी ना, आपने ही तोता बना के रखा था फिर सीबीआई को।
देखिए, सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी पे आ, मेरा कहने का कोई अधिकार नहीं है। उन्होंने कुछ सोच समझ के कहा होगा, कुछ किसी मामले में लग गया होगा, हो सकता है कहा होगा, कहा होगा तो ठीक है, उनका सम्मान है।
नहीं ठीक है सर, अब उस पर कहने का अधिकार नहीं, लेकिन आपको तो उस वक्त फटकार लगी थी ना, आपकी सरकार को फटकार लगी थी, आपने भी वही काम किया।
लेकिन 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 तोता तोते तोते से
कपिल कपिल गौर है, कपिल गौर हमारे संवाददाता जुड़े हुए हैं। कपिल, आम आदमी पार्टी का स्टैंड है कि भाई मनीष सिसोदिया के खिलाफ कार्रवाई हो रही है, वो जांच एजेंसियों का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, कांग्रेस कह रही है यहां सही कर रहे हैं। आम आदमी पार्टी वर्सेस bjp, कांग्रेस इस पूरी सियासी पिक्चर में कहां नजर आ रही है कपिल?
सुमित, देखिए, जिस प्रकार से आम आदमी पार्टी और bjp का जो पोस्टर वॉर चल रहा है, इसमें कांग्रेस जो है वो ना तीन में ना तेरह में दिखाई देती है, क्योंकि जिस प्रकार से सदन के अंदर, दिल्ली विधानसभा सदन के अंदर भी कांग्रेस की प्रेजेंस एक तरीके से हम नील ही समझ सकते हैं। तो ना तो सदन के अंदर और ना सड़कों के ऊपर, क्योंकि आम आदमी पार्टी तो इस तरीके के पोस्टर करके या फिर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके जो है लगातार bjp पर हमलावर रहती है, लेकिन दिल्ली कांग्रेस या फिर अगर कांग्रेस की बात की जाए तो वो एकदम शांत बैठी हुई है, ऐसा प्रतीत होता है। अभी कुछ दिन पहले जब ये पोस्टर वो शुरू हुआ था तो कांग्रेस की तरफ से कोई प्रतिक्रियाएं नहीं देखने को मिली थी और जो भी प्रतिक्रियाएं थी वो ना के बराबर थी। तो इसी से प्रतीत होता है। और जो सबसे मेन बात, जो पोस्टर वॉर चल रहा है, इसमें एक सीधा सीधा मैसेज जा रहा है 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए, आम चुनावों के लिए। तो ऐसे में bjp ने ये स्टैंड भी क्लियर कर दिया है कि जो 2024 का चुनाव है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में लड़ा जाएगा और वहीं पर आम आदमी पार्टी भी अपनी तरफ से ये मैसेज देना चाह रही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने एक बार फिर से arvind kejriwal पीएम के दावेदार हो सकते हैं।
जी
लेकिन मुश्किलें आम आदमी पार्टी की ये है कि उनके दो बड़े चेहरे, दो बड़े नेता इस वक्त तिहाड़ जेल के अंदर बंद है और bjp 2024 के चुनाव हो या फिर 2023 के आम राज्य के जो चुनाव है वो हो, इसमें भरपूर फायदा उठाने वाली है।
ठीक है,
और आम आदमी पार्टी के दोनों नेताओं को कोट करके कि वो भ्रष्टाचारी हैं और ये घोटाले में इन्वॉल्व है, संलिप्तता है और इसी वजह से।
ठीक है, ठीक है, ठीक है कपिल, आप रहिए हमारे साथ। रमेश हमारे साथ जुड़े हुए हैं। रमेश, भ्रष्टाचार पर अंतिम प्रहार। एक बात तो तय है, bjp ने करप्शन को एक ऐसा इशू बना दिया जिसके इर्द गिर्द ही पूरी दिल्ली की सियासत घूम रही है, देश की सियासत भी घूम रही है। विपक्ष के नेता शायद इसी मुद्दे के बहाने एकजुट हो जाएं, लेकिन एकजुट हो नहीं पाते हैं क्योंकि उनके अपने अपने निजी स्वार्थ, निजी महत्वाकांक्षाएं। क्या करप्शन का मुद्दा ऐसा है कि विपक्ष के नेता को एकजुट करेगा, या फिर जो आप सुन पा रहे हैं अभी अनुज जी कह रहे हैं मनीष सिसोदिया के खिलाफ कार्रवाई सही है, आम आदमी पार्टी कह रही है गलत है, जांच एजेंसियों का गलत इस्तेमाल बता रहा है, बता रही है आम आदमी पार्टी, अनुज जी कह रहे हैं सही इस्तेमाल है। तो बट गई है विपक्षी पार्टियां करप्शन के मुद्दे पर और bjp की रणनीति है।
देखिए, विपक्ष के सारे जो बड़े पार्टियां, आप देखिए बिहार में आज ही आप देखिए तेजस्वी को बुला के पूछताछ हुई, उसके मीसा भारती साथ थी। आप देखिए के कविता जो हैं बीआरएस की नेता हैं, उनसे भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, शराब घोटाले में उनका नाम लिया गया है तो उनसे जांच चल रही है। जो पिल्लई है उनसे लिंक बताए जा रहे हैं। आम आदमी पार्टी जो राष्ट्रीय पार्टी बन चुकी है उसके नेता भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, वो उनके दो बड़े नेता जो पहले पूर्व मुख्यमंत्री भी थे वो जेल में है।
जी।
तो कहीं ना कहीं जितनी पार्टियां हैं उतने आप देखिए कि कांग्रेस पे जिस तरह जांच चल रही है तो सारे पार्टियों पे भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप हैं और वो लगातार जांच करती रहेंगी। जांच एजेंसियों का काम है, अगर कहीं गलत हुआ है और जब उनके संज्ञान में आता है तो वो उस पर कार्रवाई करेंगे, वही कार्रवाई हो रही है। तो ये भ्रष्टाचार को कहीं भ्रष्टाचार के नाम पे सारी पार्टियां एक नहीं हो सकती है। पर हमारे साथ bjp के नेता हैं, वो लगातार बने हुए हैं।
बहुत जल्दी से, बहुत जल्दी से रमेश, समय कम है।
कौशल जी, जिस तरह से ये आरोप लगाया जा रहा है कि bjp लगातार सीबीआई ईडी को अपना मोहरा बनाई है, नेता पहुंचने से पहले मोदी जी से पहुंचने ईडी पहुंच जाती है, उसको लेकर क्या कहना है आपका?
देखिए जी, ये विपक्ष और इन लोगों ने ये एक तकिया कलाम बना रखा है कि आदरणीय यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के कार्यों में बाधा डालना और इस किसी भी प्रकार के आरोप और प्रत्यारोप का इन्होंने शुरू से अपना एक तकिया कलाम बनाया, उसी का प्रयोग करते हैं।
ठीक है, चलिए, वार पलटवार चल रहा है। रमेश, रमेश यहां रुकेंगे, समय कम है। बहुत शुक्रिया रमेश। कपिल हमारे साथ जुड़े हुए थे और अनुज आत्रेय जी, तोता को लेकर जवाब नहीं आया आपका, लेकिन समझ सकता हूं आपकी मजबूरी भी। तोता को लेकर जवाब आप दे नहीं सकते हैं क्योंकि ये तोता सरकार बदलते ही उसकी हो जाती है जिसकी सरकार होती है और आरोप लगाने वाला विपक्ष में बैठ जाता है। कांग्रेस आज विपक्ष में है तो उसे नजर आ रहा है सीबीआई ईडी bjp का तोता, लेकिन कभी कांग्रेस सत्ता में थी तो यही सीबीआई और ईडी कांग्रेस की तोता हुआ करती थी bjp के नजरिए से और सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी के बाद। लेकिन सवाल है कि इस तरह के Poster War से दिल्ली की जनता को क्या मिला, आगे देखना होगा। अब इस Poster War में नया पोस्टर क्या निकल कर आता है। फिलहाल इस खास पेशकश में इतना ही। Bharat Express पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। नमस्कार।